Hello friends, welcome to my channel prepare with ARNAB. तो आपके बहुत सारे डिमांड से और IB acio का notification आ गया है, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। आज का टॉपिक है all about IB ACIO by a selected IB ACIO। जी हाँ, मैं एक सिलेक्टेड IB acio हूँ और मेरा सिलेक्शन फर्स्ट बैच में हुआ था ट्रेनिंग के लिए। ठीक है, मैं हूँ ARNAB मजुमदार, अभी फिलहाल income tax inspector, all India rank 262 from cgl 2022 and all India rank 518 from cgl 2021 और selected in IB ACIO, railway, NTPC, CHSL etcetera. लेकिन ये सब मैंने ज्वाइन नहीं किया और इसका सीट भी मैंने वेस्ट नहीं किया, मैं स्किप कर दिया था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। और IB acio का आपको पता है कि एक वेटिंग लिस्ट रहता है, वहां से कैंडिडेट्स को बुलाया जाता है, जो लोग ज्वाइन नहीं करते हैं उनके जगह। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एक बात मैं बोल दूं, वीडियो को एकदम अंत तक देखना, एकदम एंड तक अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे फैक्ट्स आपको मालूम चलेंगे। शायद वो फैक्ट्स आपको कोई ना बताए, क्योंकि मैं एक सिलेक्टेड IB acio हूँ, तो इसलिए मेरे को बहुत ज्यादा जानकारी है इस पोस्ट के बारे में, इसके सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में, मेडिकल के बारे में, सब कुछ। ठीक है, तो लास्ट वीडियो को लास्ट तक देखना, बस यही रिक्वेस्ट मेरा रहेगा आपके लिए। <clears throat> तो आज कंटेंट में क्या रहेगा एक बार देख लीजिए। ठीक है, वीडियो को पूरा देखना क्यों जरूरी है, इसके लिए आपको जानना पड़ेगा कंटेंट क्या है, what is IB acio 2, ये चीज क्या है, क्या एग्जाम है, पे लेवल एंड सैलरी क्या होगा, सिलेक्शन प्रोसीजर कैसे होता है, ज्वाइनिंग प्रोसेस कैसा रहता है, job profile and posting कहाँ रहता है, job profile कैसा है, पोस्टिंग कहाँ होता है, गर्ल्स के लिए ठीक है या नहीं, प्रमोशंस का क्या चक्कर है, प्रमोशंस कैसा होता है, रेस्ट्रिक्शंस, लाइफ में कोई रेस्ट्रिक्शंस होता है कि नहीं, medical criteria और मेडिकल प्रोसेस कैसे होता है, ये भी जानेंगे, जो बहुत सारे लोगों का क्वेरीज है। उसके बाद who should go for it and who shouldn't, किसको ज्वाइन करना चाहिए किसको नहीं जाना चाहिए, इसके ऊपर चर्चा करेंगे। अदर जॉब्स वर्सेस IB acio, ये भी करेंगे। और एंट्री टू रॉ, ये एक स्पेशल पॉइंट है, शायद आपको कोई भी वीडियो में ये नहीं बताएगा। ठीक है, इसके बारे में भी मैं थोड़ा बहुत आपको जानकारी दूंगा। तो ये है आज का कंटेंट, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। और आप अगर मेरे से जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज मेरे को आप फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे ये फेसबुक आईडी है, ये मेरा इंस्टा आईडी है, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मुझे टाइम मिलेगा तो मैं आपको जरूर रिप्लाई कर दूंगा। और कोई भी क्वेरी हो एक ही मैसेज में आप लिख के भेजिए, हाई हेलो मत भेजिए, पूरा एकदम टू the point बात कीजिए, टू the point question लिख के भेजिए एक मैसेज में, उसका रिप्लाई मैं दे दूंगा। ठीक है, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इस अकाउंट में। प्रिपरेशन रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप मेरे TELEGRAM channel में जरूर ज्वाइन कर लेना, मेरा TELEGRAM channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा। और जो लोग मेरे चैनल में नए हैं प्लीज चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर देना, और वीडियो अच्छा लगे तो जरूर इसको शेयर करना, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना। ठीक है, ये चैनल नया है, छोटा है, लेकिन यहाँ पे आपको बढ़िया कंटेंट मिलता है। और मैं व्यूज के लिए वीडियोस नहीं बनाता हूँ, मैं जानकारी के लिए प्रॉपर वीडियो बनाता हूँ।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब वीडियो को शुरू करते हैं। प्लीज सब्सक्राइब कर देना। तो देखिए पहला पॉइंट है what is IBACIO 2, did I join। देखिए IB मतलब होता है intelligence bureau, ठीक है, मैं उतना नहीं लिख रहा हूँ। IB मतलब होता है intelligence bureau, ACIO मतलब असिस्टेंट सेंट्रल इंटेलिजेंस ऑफिसर, ठीक है, assistant central intelligence officer 2 grade 2, ठीक है। तो ये आता है होम मिनिस्ट्री के अंदर, आपको पता है intelligence bureau आता है होम मिनिस्ट्री के अंदर, और होम मिनिस्ट्री ये एग्जाम कंडक्ट करवाता है। और लास्ट टाइम 2020 में मेरा सिलेक्शन हुआ था IBACIO 20 में, तो TCS ही एग्जाम कंडक्ट करता है। तो होम मिनिस्ट्री के अंदर आप जॉब करने जा रहे हैं। तो did I join, देखिए मैं ज्वाइन नहीं किया था, एकदम लास्ट मोमेंट में मैंने अपने आप को उसको मतलब नहीं ज्वाइन किया था। इसके बारे में डिटेल आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, क्योंकि सारे के सारे पॉइंट्स डिटेल में एनालिसिस करने के बाद, जानकारी देने के बाद मैं ये बात आपको अच्छे से बताना चाहूंगा, अभी नहीं बताऊंगा, ठीक है। फिलहाल मैं ज्वाइन नहीं किया हूँ, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद <clears throat> आते हैं pay level and salary. Pay level होता है इसका लेवल 7 पे होता है, ठीक है। 44,900 इसका बेसिक होता है, ठीक है। इसके साथ आपको HRA मिलता है, HRA जहाँ पे आपका पोस्टिंग होगा HRA मिलता है, DA मिलेगा, ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलेगा, ठीक है, उसके ऊपर DA मिलेगा, जो होता है normal government central government job में जो होता है वही होता है। लेकिन इसके साथ क्या मिलता है, 20% स्पेशल सिक्योरिटी अलाउंस, ठीक है, 20% ऑफ बेसिक, 20% ऑफ ये 44,900 जो बेसिक है, इसके ऊपर आपको 20% आपको बेसिक, 20% ऑफ बेसिक मिलेगा आपको स्पेशल सिक्योरिटी अलाउंस, इसको बोलते हैं SSA, special security allowance इसको बोला जाता है, ठीक है। कोई कोई रिस्क अलाउंस भी बोलते हैं इसको, ठीक है। तो 20% ऑफ बेसिक आपको मिलेगा एक्स्ट्रा, और 12 महीने जॉब करने के बाद 13 महीने का आपको पे मिलता है, ठीक है। 13 मंथ्स का आपको सैलरी मिलता है, एक मंथ का एक्स्ट्रा मिलता है आपको, ठीक है। 13 मंथ्स का सैलरी आपको एक्स्ट्रा मिलेगा, मतलब 13 मंथ्स का सैलरी आपको मिलेगा, मतलब एक मंथ का सैलरी आपको एक्स्ट्रा मिलता है इसमें, ठीक है। तो कुल मिला के बहुत ज्यादा पे में हो जाता है, तो आपका ग्रॉस अराउंड 1 लाख पहुंच जाता है, ठीक है। ग्रॉस आप अगर कैलकुलेट करेंगे तो आज के रेट में शायद 1 लाख और उससे भी ज्यादा सैलरी होगा। ये सैलरी वाइज बहुत ही जबरदस्त जॉब है, ठीक है। इतना सैलरी आपको और कोई लेवल 7 जॉब में शायद ही मिले, ठीक है। तो कुछ कुछ रेयर जॉब है जिसमें लेवल 7 में इतना सैलरी मिलता है, 1 लाख के करीब आपको ग्रॉस मिल जाएगा। और अगर आपका पोस्टिंग और भी हार्ड पोस्टिंग होता है, हार्ड पोस्टिंग मतलब कश्मीर वगैरह जगह पे होता है, तो उसके लिए हार्डशिप अलाउंस भी एक्स्ट्रा मिलता है, ठीक है। तो वो भी बहुत ज्यादा मिलता है, तो उसके चलते सैलरी और भी बढ़ जाता है। आपको कहीं भी पोस्टिंग हो तो आपको ये 20% ऑफ बेसिक एक्स्ट्रा मिलेगा, स्पेशल सिक्योरिटी अलाउंस और 13 मंथ्स का पे तो मिलता ही, ठीक है। और अगर दूसरा और टफ जगह में आपका कोई पोस्टिंग हो तो उसके लिए हार्डशिप अलाउंस भी मिलता है, ठीक है। तो कुल मिला के सैलरी बहुत ही बढ़िया बन जाता है।
उसके बाद सिलेक्शन प्रोसीजर पे आते हैं। सिलेक्शन जैसा मैंने बोला कि टीसीएस कंडक्ट करवाता है एग्जाम, तो हम लोग का जो था 2020 में प्रीलिम्स रहता है, ठीक है, टीयर 1 रहता है। उसमें क्या होता है 100 मार्क, वो एकदम सीजीएल की टाइप का होता है। और हाँ, प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी, देखिए ये इस वीडियो में मैं आपको प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी के ऊपर नहीं बताऊंगा, इसके बाद जो मैं वीडियो आपका लाऊंगा एक दो दिन में, उसके ऊपर मैं डिटेल में प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी कहाँ से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, मेरा प्रीलिम्स का मार्क्स कितना है, ये बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा कि प्रीलिम्स का मार्क्स कितना है, तो मैं सारे के सारे डिटेल्स, मतलब एग्जाम रिलेटेड और प्रिपरेशन रिलेटेड जितना भी स्ट्रेटेजी है, डिटेल्स है, वो एक अलग वीडियो में एक दो दिन में मैं दूंगा। ये है सिर्फ ib acio के ऊपर, मतलब जॉब के ऊपर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो सिलेक्शन प्रोसीजर टीयर 1, इसमें आपको 100 क्वेश्चन रहता है, ठीक है, 100 क्वेश्चन रहता है, 1 our time मिलता है आपको। तो इसमें 1 आवर के अंदर आपको 100 मार्क्स का क्वेश्चन करना पड़ता है। हर एक क्वेश्चन का मार्क्स है 1 मार्क करके मिलता है आपको, और गलत करने से 0.25 माइनस होता है, ठीक है, नेगेटिव होता है 0.25। तो ये है एकदम एसएससी की तरह ही होता है। इसमें मैथ्स रहता है 20 मार्क्स, इंग्लिश रहता है 20 मार्क्स, उसके बाद रीजनिंग रहता है 20 मार्क्स, जीएस मतलब जनरल स्टडीज रहता है 20 मार्क्स, और करंट अफेयर्स रहता है 20 मार्क्स, ऐसा ऐसा कुछ रहता है, ठीक है। मतलब जीके और करंट अफेयर्स जो बोलते हैं हम, वो 40 मार्क्स का रहता है, तो उसका वेटेज बढ़ जाता है, उसका थोड़ा लेवल भी अप रहता है, एसएससी से ऊपर रहता है, उसका लेवल थोड़ा अप रहता है, लेकिन मैथ्स रीजनिंग वगैरह थोड़ा ईजी आता है। तो ये हो गया टीयर 1, टोटल 100 मार्क्स का हो गया। उसके बाद आता है टीयर 2, ये होता है डिस्क्रिप्टिव, ये 50 मार्क्स का होता है, 50 मार्क्स। इसके अंदर आपको 30 मार्क्स मिलेंगे, देखने को मिलेंगे आपका एसे राइटिंग, और 20 मार्क्स रहता है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, जिसमें 10 मार्क्स रहता है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, और आपका 10 मार्क्स रहता है प्रेसी राइटिंग। तो 30 मार्क्स आपका हो गया एसे, ठीक है, एसे राइटिंग। 10 मार्क्स रहता है आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आरसी, और 10 मार्क्स रहता है आपका क्या बोले प्रेसी, ठीक है, प्रेसी रहता है। तो इसका टाइमिंग रहता है आपका 1 our. Problem इसमें बहुत ज्यादा होता है, मैं तो स्पेशली मैंने तो बहुत ज्यादा फील किया ये प्रॉब्लम। 1 आवर में ये होना नहीं चाहता, क्योंकि आपका जो 30 मार्क्स ऐसे रहता है ना, वो 400 मार्क्स वर्ड्स में लिखना पड़ता है, 400 वर्ड्स, और वो टफ टॉपिक में दिया जाता है, ऐसा वैसा कुछ टॉपिक में नहीं दिया जाता, और इंग्लिश में ही लिखना होता है, ठीक है, हिंदी नहीं चलता या कोई रीजनल लैंग्वेज नहीं चलता है, इंग्लिश में ही लिखना पड़ता है 400 वर्ड्स, और थोड़ा टफ लेवल, जैसे कोई एरागरा टॉपिक के ऊपर नहीं देता ऐसे, तो उसके लिए आपको सोच के लिखना पड़ता है, इसीलिए उसमें टाइम जाता है। और आरसी भी बहुत हार्ड देता है, मतलब मेरे टाइम में तो आया था, आरसी पढ़ते पढ़ते उसका आंसर करते करते बहुत टाइम निकल गया, और उसके बाद प्रेसी राइटिंग। तो ये तीनों चीज एक घंटे में करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस है, तो इसमें थोड़ा टाइम जाता है।
और आता है एंड में इंटरव्यू, बहुत ही जबरदस्त, ठीक है। ये मेरा लाइफ लॉन्ग एक्सपीरियंस है इंटरव्यू। और मेरा इंटरव्यू कैसा रहा, इंटरव्यू में क्या क्या क्वेश्चन पूछा और कितने लोग थे, इसके बारे में मैं डिटेल में वीडियो आपको बताऊंगा बाद में। अभी ये फिलहाल चर्चे की जगह नहीं है, यहाँ पे मैं जॉब के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ। इंटरव्यू जबरदस्त था और इंटरव्यू में ही शायद मुझे एज मिल गया, क्योंकि इंटरव्यू के मार्क्स के ऊपर 100 मार्क्स रहता है, इंटरव्यू रहता है आपका 100 मार्क्स। और जितना मेरा जानकारी है ये रैंडम ज्वाइनिंग नहीं देता है, ये फर्स्ट बैच को, मतलब जो लोग टॉपर्स है, मतलब टॉप 300 या 400 को पहले ज्वाइनिंग देते हैं, मतलब रैंक वाइज ज्वाइनिंग देते हैं, ठीक है, रैंक वाइज ज्वाइनिंग देते हैं। ऑब्वियसली वहां पे भी UR SC ST वहां पे भी कंसीडर किया जाता है। तो मेरा सिलेक्शन फर्स्ट बैच में हुआ था और मेरा इंटरव्यू शायद अच्छा गया, इसीलिए इंटरव्यू में मुझे एज मिल गया। और मैं थोड़ा पीछे था, टीयर 1 में थोड़ा पीछे था मुझे लगता है, क्योंकि मुझे तो मतलब पता है कि मुझे कितना मार्क्स मिला था, मतलब आंसर की चेक करके मुझे कितना मार्क्स मिला था ये मुझे मालूम है, ठीक है। वैसे तो IB marks release नहीं करता, तो इंटरव्यू में मुझे अच्छा मार्क्स मिला था, शायद इसलिए मेरा फर्स्ट बैच में सिलेक्शन हो गया था। तो इंटरव्यू का एक्सपीरियंस जबरदस्त था और वो मेरा लाइफ लॉन्ग एक्सपीरियंस है, तो उसके बारे में मैं अलग से बताऊंगा। तो 100 मार्क्स का इंटरव्यू रहता है, तो टोटल कितना हुआ, टीयर 1 100, टीयर 2 50 और इंटरव्यू 100, टोटल 250 मार्क्स में आपका मेरिट बनता है। ऑल टीयर का मार्क्स लेके मेरिट बनता है, कोई भी टीयर क्वालिफाइंग नहीं है, ठीक है, मतलब क्वालिफाई करने से नहीं चलता, सारे के सारे टीयर का मार्क्स ऐड होकर आपका मेरिट लिस्ट बनता है। टीयर 1 में कितना लोग लिया जाता है, मतलब जितना वैकेंसी है उसके 10 टाइम्स लिया जाता है टीयर 2 के लिए अपीयर होने के लिए। उसके बाद इंटरव्यू में शायद 5 टाइम्स, जितना मुझे याद आ रहा है नोटिफिकेशन में, 5 टाइम्स लोगों को बुलाया जाता है इंटरव्यू में, ठीक है। मतलब हर 5 में से एक लोग सिलेक्ट होते हैं फाइनली, जितना मुझे याद आ रहा है, शायद यही था रेशियो, ठीक है। तो ये हो गया आपका सिलेक्शन प्रोसीजर। इसके बाद आता है आपका ज्वाइनिंग प्रोसेस। तो सिलेक्शन होने के बाद मेरा रिजल्ट आया था शायद 14 अप्रैल 2022, 14 अप्रैल अराउंड, 14 ऑफ अप्रैल के अराउंड, उसके आसपास 2022 में मेरा फाइनल रिजल्ट आया था। और उसमें रोल नंबर दिया रहता है, मेरा रोल नंबर रहा था वहाँ पे। उसके बाद मुझे पता चला कि मेरा सिलेक्शन हुआ है। उसके <clears throat> एक महीने के बाद अराउंड आपका वो 15 और 20 मई, एक महीने बाद, सोचिए मई महीने में या अप्रैल के लास्ट में, याद नहीं मुझे, तो उस टाइम मुझे फोन आया था। एक बार वो लोग फोन करेंगे कि आपके घर में आपको सिलेक्शन हुआ है IB acio में, और आपके घर में IB से कुछ एक दो लोग जाएंगे, मतलब जो लोग ऑफिसर्स है, एक दो ऑफिसर जाएंगे आपके घर में और आपका वेरिफिकेशन करेंगे। मतलब आईबी से आपका घर में लोग आएगा, एक दो ऑफिसर्स आएंगे, वो वेरीफाई करेंगे आपका डॉक्यूमेंट्स वगैरह, आके देख के घर देख के जाएंगे, आपका डॉक्यूमेंट्स देख के जाएंगे। मतलब ये लोग बहुत ही केयरफुली सब काम करते हैं, मतलब वो देखेंगे कि कैंडिडेट कैसा है। तो आईबी से अलग से वेरिफिकेशन होता है। उसके बाद तो छोड़िए पुलिस वेरिफिकेशन तो वो तो रहता ही है, ये पुलिस वेरिफिकेशन मैं बात नहीं कर रहा हूँ, ये आईबी का अलग से वेरिफिकेशन होता है, वो लोग घर में आके वेरीफाई करते हैं। उसके बाद जॉब के ज्वाइनिंग होने के बाद तो आपका पुलिस वेरिफिकेशन वो होता ही है, ठीक है। लोकल आईबी ऑफिस से आपका <coughs> घर में लोग आएगा आपको वेरीफाई करने के लिए। तो मुझे फोन आया था कि आपके घर में आएंगे वेरिफिकेशन करने, ठीक है। तो वो लोग आए थे, एक दिन घर में आए थे, घर में आए, बातचीत किए, डॉक्यूमेंट्स वगैरह चेक किए सब, एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स, आधार कार्ड वगैरह, जो एड्रेस बुक जो तो बेसिक रहता है, ठीक है, बेसिक डिटेल्स वाला जो डॉक्यूमेंट्स रहता है वो सब चेक किए। उसके बाद वो लोग चले गए। तो वो लोग जाके रिपोर्ट वगैरह सबमिट किए शायद। तो उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ज्वाइनिंग लेटर आया। ज्वाइनिंग लेटर मेरे को जितना याद आ रहा है 29 मई के अराउंड आया था, ठीक है, 29 मई के अराउंड आया था, 29 मई के अराउंड आया था। तो ज्वाइनिंग लेटर आया था, बाई पोस्ट आया था, ठीक है। उसमें उस ज्वाइनिंग रिपोर्ट मतलब ज्वाइनिंग लेटर में क्या रहता है, मेरा ज्वाइनिंग लेटर नाम लिखा रहता है, पे लेवल वगैरह जो और कोई जॉब में भी होता है वो भी लिखा वैसे ही लिखा रहता है। उसके साथ मेडिकल सर्टिफिकेट रहता है, उसमें मेडिकल सर्टिफिकेट और उसके पीछे लिखा रहता है medical criteria, क्या क्या medical criteria है इस जॉब का, ठीक है, वो सब डिटेल में लिखा रहता है। उसके साथ मेडिकल प्रोफॉर्मा रहता है, ठीक है, वो भी रहता है। उसके बाद कैरेक्टर सर्टिफिकेट रहता है, आइडेंटिटी सर्टिफिकेट रहता है, जिसको कोई गैजेटेड ऑफिसर से साइन करवाना पड़ता है। और सारे के सारे चीज लिखा रहता है कि आपको ट्रेनिंग कब है, ट्रेनिंग का डेट लिखा रहता है, कहाँ पे आपका ट्रेनिंग होगा वो उसका प्लेस लिखा रहता है, क्या क्या लेके जाना है ट्रेनिंग में, कौन सा कौन सा कपड़ा लेना है, जूता लेना है, मतलब क्या क्या डिटेल में लिखा रहता है। ये सब लिख करके एक बंच पेपर आपका ज्वाइनिंग लेटर के अंदर आता है, एकदम एक जो क्या बोले लिफाफा जो होता है उसके एकदम पूरा भर के एक लिफाफा आता है, वही ज्वाइनिंग लेटर, ठीक है, बाई पोस्ट में आता है। तो 29 मई को मेरे को आया था। उसके बाद जो प्रोसेस था वो किया और 20 जून जो मुझे याद आ रहा है, 20 जून मेरा ज्वाइनिंग था, ठीक है, 20 जून को मेरा ज्वाइनिंग था, मतलब ट्रेनिंग के लिए, ज्वाइनिंग मतलब ट्रेनिंग, जो ट्रेनिंग सेंटर है उसमें जाना था, 20 जून को रिपोर्टिंग था। तो ये होता है आपका ज्वाइनिंग प्रोसेस। उसके बाद तो पुलिस वेरिफिकेशन अलग से होता है।
उसके बाद ट्रेनिंग का 2 सेंटर था हमारा जब सिलेक्शन हुआ था ट्रेनिंग में 2 सेंटर था। एक तो था आपका जोधपुर में, ठीक है, जोधपुर में एक ट्रेनिंग सेंटर है, और एक जोधपुर राजस्थान, ठीक है, और एक शिवपुरी मध्य प्रदेश, शिवपुरी मध्य प्रदेश में एक ट्रेनिंग सेंटर। ये दोनों ट्रेनिंग सेंटर हमारे टाइम ऑपरेशनल था, अभी शायद हो सकता है इससे ज्यादा हो गया है, ठीक है। तो मेरा शिवपुरी में ट्रेनिंग था। 20 जून को मुझे शिवपुरी में रिपोर्टिंग करना था, तो <clears throat> शिवपुरी में ट्रेनिंग सेंटर था। उसमें सब ट्रेनिंग के लिए आपको मॉस्किटो नेट, आपको white shirts, white pant, swimming suit, swimming costume लेके जाना है, क्योंकि वहाँ पे स्विमिंग भी सिखाएगा। उसके बाद मैं जो लोग गए हैं उनसे पता कि उन लोग को गन ट्रेनिंग भी मिलता है, ठीक है, गन चलाना भी सिखाया जाता है ट्रेनिंग में, और ट्रेनिंग हार्ड होता है, ठीक है। ट्रेनिंग 3 मंथ्स का ट्रेनिंग होता है, 3 मंथ्स का आपका फिजिकल ट्रेनिंग होता है, 2 मंथ्स का आपका 3 मंथ्स का फिजिकल ट्रेनिंग, ठीक है, 3 मंथ्स का पूरा फिजिकल ट्रेनिंग ये शिवपुरी वाला में या जोधपुर वाला में 3 मंथ्स का फिजिकल ट्रेनिंग, रनिंग, ड्रिलिंग जो भी है, स्पोर्ट्स वगैरह, गन चलाना, स्विमिंग, सब कुछ सिखाया जाता है यहाँ पे। 3 मंथ्स का फिजिकल ट्रेनिंग होता है पूरा, ठीक है, फिजिकल ट्रेनिंग PT। उसके बाद 2 मंथ्स का आपका थियोरेटिकल ट्रेनिंग होता है, क्लासरूम ट्रेनिंग बोलते हैं उसको, दिल्ली में होता है, ठीक है। दिल्ली में आपको क्लासरूम वगैरह पढ़ाई, मतलब लॉ वगैरह, मतलब जो होता है ना थियोरेटिकल, कोई भी ये आईबी का जॉब करने के लिए, तो उसका ट्रेनिंग होता है आपका दिल्ली में। उसके बाद 1 मंथ जो होता है तो वो किसी जो जिस स्टेट में आपका पोस्टिंग होगा उसके साथ, उसके पुलिस के साथ आपका ट्रेनिंग होता है, या तो वहीं पे आपको पोस्टिंग मिला जाता है और 1 मंथ वहीं पे ट्रेनिंग होता है जहाँ पे आपका पोस्टिंग होगा, ठीक है, मतलब प्रैक्टिकल ट्रेनिंग जो फील्ड में आपका काम करना है। तो ऐसे करके टोटल मोरलेस 6 मंथ्स का आपका ट्रेनिंग रहता है, 6 मंथ्स का आपका ट्रेनिंग पीरियड रहता है, ठीक है। उसके बाद आप फुल्ली फिट हो आप जॉब करने के लिए। तो ये है ट्रेनिंग का चीज जो मैंने बताया है, जितना मुझे याद आ रहा है मैं यही बता रहा हूँ। तो job profile and posting, ये बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है सबके मन में, और शायद मैं यहाँ पे ऐड करना भूल गया, मेरा joining letter मैं यहाँ पे ऐड करना भूल गया। तो इससे पहले जो लोग मतलब मेरा जो वीडियो इसके ऊपर IB ACI के ऊपर मैंने पिछले साल भी एक वीडियो डिटेल में बताया हुआ है, वही देख के शायद अभी सब आएंगे यहाँ पे। और उसमें व्यूज अभी पहले था 15,000, 2 दिन में वो 25,000 व्यूज चला गया है। तो उसमें मैंने अपना joining letter भी शो किया है, यहाँ पे मैं ऐड करना भूल गया, मेरा रेडी था पिक्चर लेकिन वो मैं यहाँ पे ऐड करना भूल गया, ठीक है। तो उसमें वो वीडियो अगर आप जाके देखेंगे वहां पे मेरा joining letter का भी फोटो दिया हुआ है, वेरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो job profile and posting के बारे में बताऊंगा। देखिए job profile तो सीधा बात बोले तो थोड़ा रिस्की है, ठीक है, ये कोई आम जॉब नहीं है, ये कोई मतलब रिलैक्सिंग जॉब नहीं है, ये आपका नेशनल सिक्योरिटी से जुड़ा जॉब है। और आईबी का काम होता है इंफॉर्मेशन कलेक्शन करना, ठीक है। और आपको एक बात मालूम चलना चाहिए, आपको गन्स ट्रेनिंग तो दिया जाता है लेकिन आपके पास कोई गन्स नहीं रहेगा। आपका आइडेंटिटी जो छुपा रहे ना, आप आपको काम करना है आपका आइडेंटिटी छुपा के। अगर आप आइडेंटिटी छुपा के जॉब मतलब काम करेंगे वही आपका सेफ्टी है। जब तक आपका आइडेंटिटी छुपा रहेगा, आप कौन है कोई नहीं जानेगा, तब तक आप सेफ हैं। बाकी अगर कोई जान लिया तो आपके पास कोई गन्स वगैरह या कोई सिक्योरिटी नहीं होता, आपके साथ कोई सिक्योरिटी नहीं चलता, क्योंकि ये स्पाई का, ये बोल सकते हैं आप कुछ तरह से स्पाई का काम है, ठीक है। ये वेरी करता है, मतलब प्लेस टू प्लेस वेरी करता है। तो प्रॉपर कोई अगर ठीक ठाक जगह में पोस्टिंग हो तो वहाँ पे स्पाइंग का काम नहीं होता। अगर जम्मू कश्मीर में या तो कोई नक्सलाइट एरिया में पोस्टिंग हो तो आपका वहाँ पे आपका स्पाइंग का काम चलता है। मतलब ये तो होता है, मतलब इंटेलिजेंस कलेक्ट करना तो एक मतलब क्या बोले स्किलफुल जॉब है। यहाँ पे आपका गन्स नहीं रहता, आपका यहाँ पे कोई बॉडीगार्ड या आपका कोई सिक्योरिटी नहीं रहता। आपको जाके आपको उस पब्लिक में घुल मिल जाके आपको वहां से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके लाना है, ठीक है। इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना ही आपका काम है। तो आप जैसे भी करें, आपका उसके लिए ज़रूरत पड़े तो आपको अपना भेष भी बदलना पड़ सकता है। तो जैसा हम लोग मूवी में देखते हैं उतना तो है नहीं, लेकिन ऑब्वियसली कुछ कुछ चीज़ यहाँ मूवी या वेब सीरीज वगैरह से मिलता है। जैसे मैंने जब प्रिपरेशन किया, वहाँ फैमिली मैन वेब सीरीज आप देखे होंगे, तो ये फैमिली मैन वेब सीरीज देख के मुझे IB acio का ड्रीम आया, ठीक। मतलब ड्रीम जो था ना, मेरा ड्रीम job profile था ib acio। इस फैमिली मैन वेब सीरीज और मनोज बाजपेयी का जो रोल था उसको देख के मैं इतना इंस्पायर्ड हुआ कि मुझे आईबी, और वही उस टाइम ही ib acio का मैंने notification देखा और मुझे लगा कि ib acio मुझे चाहिए ही चाहिए, और मैंने सीजीएल का प्रिपरेशन छोड़ के ib acio का प्रिपरेशन किया। तो अल्टीमेटली ज्वाइन नहीं किया, वो अलग बात है, लेकिन ये फैमिली मैन वेब सीरीज मुझे बहुत ही इंस्पायर्ड किया। बहुत कुछ चीज़ ib acio का ये मूवीज वेब सीरीज से मिलता है, लेकिन ऑब्वियसली मूवीज वगैरह में बहुत एग्जैगरेटेड, बहुत ज़्यादा दिखाया जाता है, उतना है नहीं, लेकिन कुछ कुछ चीज़ ऑब्वियसली मिलता जुलता है। तो अब job profile जैसे आपका बता दिए कैसा कैसा जॉब करना पड़ता है, थोड़ा रिस्की है, आपको इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना पड़ता है, आपको छुट्टी वगैरह कम। देखिए सीधा बात है, ये नेशनल सिक्योरिटी का जॉब है, आपका पोस्टिंग बहुत दूर दूर होगा। बॉयज़ के लिए पोस्टिंग हार्ड पोस्टिंग ही मिलता है, पहला 5-6 साल आपको हार्ड पोस्टिंग ही मिलेगा। जम्मू कश्मीर में मिलेगा, पंजाब राजस्थान बॉर्डर में मिलेगा, मणिपुर नागालैंड मिजोरम में मिलेगा, नक्सलाइट एरिया छत्तीसगढ़ एटसेट्रा में मिलेगा। जो हार्ड पोस्टिंग है ना, पहला 5-6 साल, फर्स्ट 5-6 इयर्स आपको हार्ड पोस्टिंग ही मिलेगा, ठीक है। और गर्ल्स के लिए सूटेबल है, देखिए गर्ल्स के लिए सूटेबल है। गर्ल्स को मैंने जितना पता किया है, गर्ल्स को ठीक ठाक मतलब हेडक्वार्टर्स में पोस्टिंग दिया जाता है, ठीक ठाक मतलब हेडक्वार्टर्स में मेनली डेस्क जॉब में दिया जाता है गर्ल्स को, ठीक है। और जो बॉयज लोग रहते हैं वो लोग को फील्ड पोस्टिंग, हार्ड पोस्टिंग दिया जाता है। गर्ल्स के लिए ज्यादातर मतलब मैक्सिमम केस में गर्ल्स के लिए हेडक्वार्टर्स में डेस्क जॉब ही दिया जाता है। तो जो कोई गर्ल्स अगर कोई गर्ल अगर कोई लड़की अगर मेरा कोई बहन अगर ये इस पोस्ट को ऑप्ट कर रहे हैं तो आप जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आपका कोई सेफ्टी इशू होगा ये मुझे लगता नहीं, तो आप लोग आराम से इस जॉब को चेस कर सकते हैं। लेकिन बॉयज़ के लिए फर्स्ट 5-6 इयर्स आपको हार्ड पोस्टिंग मिलेगा, ठीक है। मेरा एक दोस्त था, मतलब मेरा जब IBSA में सिलेक्शन हुआ उसके साथ मुलाकात हुआ था, वो LIC का जो AO होता है ना, LIC का एक जॉब होता है, तो LIC के बारे में उतना पता नहीं, LIC का क्लरिकल कैडर में था शायद लड़का, तो वो उसने LIC का जॉब छोड़ के IBSA में गया, तो उसके फर्स्ट पोस्टिंग शायद मणिपुर में मिला था, ये हाँ मणिपुर में ही मिला था। तो ये बात है। तो job profile तो आपको पता ही है, और छुट्टी वगैरह मिलता कम है, ठीक है। आपको ऑन ड्यूटी रहना पड़ता है, शायद चाहे काम हो या ना हो, आप काम कर रहे या नहीं कर रहे, लेकिन आपको प्रेजेंट रहना पड़ता है, आपको मतलब ऑन ड्यूटी रहना पड़ता है। आपका घर से बहुत दूर पोस्टिंग मिलता है, तो आप हर एक बार घर जाना आना नहीं कर सकते, फेस्टिवल्स में आप मतलब मौज मस्ती नहीं कर सकते, आपको छुट्टी अपना मन चाहे टाइम में, अगर आप बोले कि मुझे कल छुट्टी चाहिए, आपको शायद नहीं मिले। तो ये समझ रहे हैं आप, ये पुलिस और आर्मी के साथ कोऑर्डिनेशन करके, पुलिस और आर्मी के साथ कोऑर्डिनेशन करके IB को जॉब करना होता है। तो आपका ये नेशनल सिक्योरिटी बहुत ही एक मतलब रिस्पॉन्सिबल काम है। इसके लिए आप मत सोचिए कि आपको कभी भी छुट्टी मिल जाएगा, आप रिलैक्स कर सकते हो, ऐसा नहीं है। ये हेक्टिक भी हो सकता है कहीं कहीं जॉब, तो ये जॉब हेक्टिक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला काम है, और पोस्टिंग बहुत दूर दूर ही मिलता है पहले पहले 5-6 साल, ठीक है। तो बहुत कुछ बोल दिया। और कोई भी आपका क्वेरी हो, मेरा जो कमेंट है, मेरा जो कमेंट रहेगा पिन्ड कमेंट, उसके अंडर में कमेंट कीजिए, वहां से मैं मतलब आपका कमेंट पढ़ के आपको आंसर दे दूंगा। इधर उधर कमेंट मत कीजिए, मेरे ही कमेंट के नीचे रिप्लाई में कमेंट कीजिए। प्रमोशंस देखिए, ये तो ACIO 2 है, ठीक है, ACIO 2 है। इसके बाद आपका प्रमोशन होगा ACIO 1 में, assistant central intelligence officer grade 1 में प्रमोशन होगा, ठीक है। ये लेवल 8 का पोस्ट है और ये DSP level का जॉब है, मतलब DSP के इक्विवेलेंट होता है, ठीक है। आप विकिपीडिया में IB को सर्च कीजिए, विकिपीडिया में IB को सर्च कीजिए और उसके वहां पे आप हायरार्की देखिए, ठीक है, स्ट्रक्चर देखिए, वहां पे आपको मिल जाएगा ये IB का कौन सा पोस्ट पुलिस के कौन सा पोस्ट का इक्विवेलेंट है, ठीक है। उसके बाद आपको मिलता है DCIO post, ठीक है, डेप्यूटी सेंट्रल इंटेलिजेंस ऑफिसर, ठीक है, DCIO post में आपका प्रमोशन मिलता है। ये लेवल 10 है, ग्रुप ए जॉब है, ठीक है, मतलब ग्रुप ए हो जाते हैं आप लेवल 10 में DCIO में। तो उसके बाद आप हायरार्की आप देख सकते हैं गूगल में, विकिपीडिया में चेक करके। ये वीडियो बनाने में मुझे बहुत ही टाइम लगा, मुझे सोच सोच के बनाना पड़ा, तो प्लीज़ चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए, और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, और कुछ भी क्वेरी हो तो मेरे ही कमेंट के रिप्लाई में आप कमेंट कीजिए। तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब कर देना, और कुछ मुझे नहीं चाहिए।
रेस्ट्रिक्शन एटसेट्रा, देखिए भाई रेस्ट्रिक्शंस तो है, आप सोशल मीडिया में रह सकते हैं, लेकिन सोशल मीडिया में आप बड़ा बड़ा करके लिख नहीं सकते कि वर्क्स एट intelligence bureau, ऐसा कुछ लिख नहीं सकते, शो ऑफ नहीं कर सकते, सेल्फी लगा के एक फोटो खींच के आप अपलोड नहीं कर सकते कि देखिए मैं आईबी का हेडक्वार्टर में हूँ, आईबी में मैं जॉब करता हूँ, ये सब नहीं चलेगा। जैसे हम लोग इनकम टैक्स में करते हैं, एक्साइज में करते हैं, ये सब आईबी में एकदम नहीं चलेगा। ये सरेप्टिटियस नेचर का जॉब है, सीक्रेट रहना पड़ता है, आपको अपना आइडेंटिटी छुपा के काम करना पड़ता है। आप फेसबुक में रह सकते हो, आप सोशल मीडिया यूज कर सकते हो, लेकिन कोई आम नागरिक की तरह, कोई आम आदमी की तरह आपको रहना पड़ेगा। आप कोई शो ऑफ नहीं कर सकते। मुद्दा ये है, आप कोई शो ऑफ नहीं कर सकते, आप किसी को बता नहीं सकते सोशल मीडिया में कि मैं आईबी में हूँ, ठीक है। ये सब एकदम नहीं चलता। उसके बाद आपका जो हार्ड पोस्टिंग रहता है, हार्ड पोस्टिंग में जो रहता है, आप अपने फैमिली को साथ नहीं रख सकते। रेस्ट्रिक्शंस के अंदर ये भी आता है, आप अपना फैमिली को हार्ड पोस्टिंग, अगर आपको सोचिए कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में पोस्टिंग मिल गया, आपका थोड़ा रिस्की जगह में पोस्टिंग मिल गया, आप अपना फैमिली को साथ में नहीं रख सकते, ठीक है। आपको अकेले ही रहना पड़ेगा। आपका शादी हुआ है तो आप अपने बीवी को नहीं रख सकते, ठीक है। तो रिस्की जगह में आप अपने फैमिली को साथ नहीं ले जा सकते। सोशल मीडिया वगैरह में यूज़ करने में रिस्ट्रिक्शंस है। जब ट्रेनिंग चलेगा, आईबी में ज़बरदस्त ट्रेनिंग दिया जाता है, और मैंने जितना पता किया है कि हर एक मिशन के पहले ट्रेनिंग होता है। मतलब ऐसा नहीं कि ये जो 6 मंथ का ट्रेनिंग मैंने जो बताया, वो 6 मंथ का ट्रेनिंग मैं बता दिया तो सारा लाइफ उसमें नहीं चलेगा। 1 साल, 2 साल, 3 साल बाद ट्रेनिंग होता है। और मैंने जितना सुना है 3 इयर्स कंप्लीट होने के बाद, 3 इयर्स कंप्लीट होने के बाद आपको <clears throat> एक स्पेशल ट्रेनिंग दिया जाता है, माउंटेनियरिंग ट्रेनिंग, ठीक है। उसमें माउंटेन में चढ़ना सिखाता है, वो एकदम अच्छा लेवल का ट्रेनिंग होता है। और ये 3 इयर्स के पहले ही जो लोग नॉन सीरियस कैंडिडेट्स है, जिसको आईबी में नहीं रहना, वो लोग पहले ही यहाँ से चले जाते हैं आईबी से। और जो लोग रह जाते हैं वही मतलब हम लोग हमारा देश को सर्व करते हैं, और बहुत ही डेडिकेटेड पर्सनल है वो लोग, उन लोगों को दिया जाता है वो माउंटेनियरिंग ट्रेनिंग और वगैरह वगैरह, बहुत ही हार्ड ट्रेनिंग दिया जाता है, ठीक है। तो 3 इयर्स या 4 इयर्स के बाद वो मेन ट्रेनिंग होता है, और हर एक मिशन के पहले स्पेशल, मतलब उस मिशन के अकॉर्डिंग ट्रेनिंग आपको दिया जाता है, ठीक है। तो ट्रेनिंग के दौरान आप फोन भी नहीं कर सकते, मतलब दिन में एक फोन शायद अलाउड है, ऐसा कुछ होगा, मतलब दिन में शायद आप एक बार अपने मम्मी पापा या घर वालों से बात कर रहे हैं, ठीक है। ये बाकी दिन पूरा दिन आपको मतलब फोन नहीं मिलेगा, आपको पूरा ट्रेनिंग में ही रहेगा, ठीक है। और एक बात, हाँ, ट्रेनिंग में आपको फोन अलाउड है, ऑब्वियसली आप फोन ले जा सकते हैं, लेकिन आप उसको यूज तभी कर सकते हैं, सिर्फ हॉस्टल में आप यूज कर सकते हैं। ये बात मैं क्लियर कर दूं, आप सिर्फ हॉस्टल में आपका स्मार्टफोन यूज कर सकते हैं, बाकी हॉस्टल के बाहर जब आप ट्रेनिंग वगैरह करेंगे क्लासरूम में, तब आप फोन लेके नहीं जा सकते। आप जहाँ पे रहेंगे, शिवपुर या जोधपुर, जहाँ पे हॉस्टल होगा, वहां पे आप फोन यूज कर सकते हैं।
ठीक है। तो training में हॉस्टल में फ़ोन्स अलाउड है, पर लिखा होगा आपके JOINING लेटर, मेरा भी JOINING लेटर में जब training का जो पन्ना था, training का पेज था, इंस्ट्रक्शन, वहाँ पे लिखा था कि आपको फ़ोन अलाउड नहीं है या तो आपको स्मार्टफोन अलाउड नहीं है, ऐसा कुछ लिखा था, ठीक है। लेकिन आप स्मार्ट फ़ोन लैपटॉप सब यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपके मॉडर्न एरा है तो वो शायद इंस्ट्रक्शन बहुत पुराना था, तो अब मॉडर्न अभी टाइम है तो आप फ़ोन लैपटॉप सब यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अपने हॉस्टल घर में, हॉस्टल के रूम में, ठीक है। तो ये बोल दिया मैंने 3 इयर्स का जो बोला वही वो भी बोल दिया। तो और क्या बाकी रहता है, तो ये हो गया। तो रेस्ट्रिक्शंस वगैरह तो बहुत सारे हैं, ठीक है, बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस होंगे, तो इसको आपको ध्यान रख के चलना पड़ेगा। उसके बाद आते हैं medical criteria. Medical criteria मैं देखिए पहले मैं बोल दूं कि मेडिकल होता है एकदम नॉर्मल, नॉर्मल मतलब हमारे CGL में जैसा होता है, आप सिलेक्शन हुआ आपका, आपका मेडिकल फॉर्म लेके आप चले जाइए कोई भी सरकारी हॉस्पिटल, कोई भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में चले जाइए, वहाँ पे CMOH से बात कीजिए, CMOH office से आपको फॉर्म देगा, उस फॉर्म को लेके आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाना है, टिकट काटना है, जहाँ पे जिस स्टेट का जैसा प्रोसेस है पता नहीं मुझे, तो आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाना है, चेकअप कराना है, तो वो लोग ही सब चेक कर देंगे और उसके बाद सब रिपोर्ट देंगे, रिपोर्ट देख के CMOH office से CMO जो चीफ मेडिकल ऑफिसर रहते हैं वो साइन कर देंगे। जो IB का जो फॉर्मेट है उसमें लिखा रहेगा आप ABC, आप इस जॉब के लिए फिट है, ये सब लिखा रहेगा, यहाँ पे सील स्टैम्प, यहाँ पे साइन वगैरह कर दिया जाएगा, तो CMO office से वो सर्टिफिकेट आपको साइन करके दिया जाएगा। मेडिकल एकदम नॉर्मल होता है, ठीक है, और हाइट का कोई इशू नहीं है, याद रखना IB में हाइट का कोई इशू नहीं है, कोई हाइट क्राइटेरिया नहीं है, एटलीस्ट 2020 में तो नहीं था, अभी पता नहीं न्यू notification में कुछ है या नहीं, क्या आ रहा है वो पता नहीं, लेकिन जो है वही चलता रहता है। और IB में हाइट का कोई इशू नहीं है, चश्मा का कोई इशू नहीं है, ठीक है। मैं फिर भी एक बार पढ़ के सुनाता हूँ, मैंने सेव करके रखा है। देखिए पहले तो बोला गया है कि ये कैंडिडेट को पूरा मेंटली और फिजिकली फिट होना चाहिए, ठीक है, साउंड हेल्थ में रहना चाहिए, ठीक है, और हाई ऑल्टीट्यूड और हार्श क्लाइमेट, हाई ऑल्टीट्यूड मतलब ऊंचाई में और हार्श क्लाइमेट मतलब खराब वेदर में, हार्श क्लाइमेट में जॉब करने के लिए एनेबल, जॉब करने के लिए उसका हेल्थ होना चाहिए। Harsh climate and high altitude में काम करने लायक उसका हेल्थ मेंटली और फिजिकली हेल्थ रहना चाहिए, ये बोला गया है। उसके बाद <clears throat> आई बेट 6/9 बोला गया है, 6/9 विथ और विदाउट ग्लास लिखा है, standard of distance and near vision with और विदाउट ग्लासेस, ठीक है, 6/9 लिखा है और 6/12 भी लिखा है।
6/6, 6/12 ये सब लिखा है। मतलब आपका चश्मा से कुछ लेना देना नहीं है, विथ और विदाउट ग्लास आपको ठीक ठाक देखना चाहिए, ठीक है। और 25 साल से पहले, 25 साल से अगर कम उम्र है आपका तो आपका 6/12 देखा जाएगा, ठीक है, 6/12 देखा जाएगा। और 25 साल से ऊपर रहेगा तो आपको 6/18, 6/9, 6/18 ये आपका आई का medical criteria. मतलब मुद्दा ये है कि आपका चश्मा से कोई लेना देना नहीं है, विथ और विदाउट ग्लास आपको ठीक ठाक दिखना चाहिए, ठीक है, विजन नॉर्मल होना चाहिए। तो जैसा कोई भी गवर्नमेंट जॉब में होता है हमारा सीजीएल वगैरह में, वैसा ही इसका मेडिकल आंख का मतलब आई का क्राइटेरिया है। Colour vision should be normal, colour blindness नहीं चलेगा, ठीक है, कलर ब्लाइंडनेस नहीं चलेगा, ठीक है। Colour vision should be normal लिखा है, कलर ब्लाइंडनेस नहीं चलेगा, कलर ब्लाइंड वाले इस फॉर्म को मत भरिए। उसके बाद कोई भी ऑर्गेनिक डिजीज और प्रोग्रेसिव रिफ्रैक्टिव एरर ये सब नहीं चलेगा। मतलब कोई भी आपका डिजीज नहीं होना चाहिए जिसमें आपका visual acuity should be considered a disqualification. मतलब कोई भी आपका ऐसा डिजीज नहीं रहना चाहिए जिसमें आपका विजुअल एक्विटी कम होता रहता है, मतलब विजुअल मतलब दिखने का जो एबिलिटी है वो कम नहीं होना चाहिए, ऐसा कोई आपका डिजीज रहना नहीं चाहिए आपके अंदर में। One eyed persons are disqualified, one eyed persons eligible नहीं है, ठीक है। उसके बाद ब्लड प्रेशर चेक किया जाएगा, ठीक है, blood pressure, urine, blood pressure examination होगा, यूरिन एग्जामिनेशन होगा। उसके बाद ईयर, कान का चेकअप होगा कि आपको अच्छे से सुनाई देता है कान, और स्पीच जो हम बोलते हैं उसका चेकअप होगा। लेकिन ये सब लिखा है, देखिए आपका प्रोफॉर्मा में लिखा है, लेकिन हमारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल में हर जगह ये सब नहीं होता। आपका सीएमओ साइन करेगा तो सब हो जाएगा। मतलब सब हॉस्पिटल में स्पीच का टेस्टिंग, हियरिंग का टेस्टिंग शायद नहीं रहता, ठीक है। थोड़ा छोटा हॉस्पिटल रहेगा, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, तो उसमें शायद नहीं रहेगा, तो तब जाके क्या होगा, वो टेस्ट होगा ही नहीं आपका। आपका जो जो रिपोर्ट आप जाके लेके जाएंगे सीएमओ ऑफिस में, सीएमओ सर अगर साइन कर देंगे तो आप फिट है, ठीक है। कोई भी मेडिकल डॉक्यूमेंट्स आपका आईबी में जाता नहीं, वो जाता है सीएमओ ऑफिस के पास, सीएमओ ऑफिस में वो रख दिया जाता है और सीएमओ उसको चेक करके आपको फिट या अनफिट लिखते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर जितना जितना टेस्ट है वो सारे के सारे होना चाहिए, ऑब्वियसली होना चाहिए क्योंकि ये इंस्ट्रक्शन है। लेकिन सारे के अगर फैसिलिटी, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं रहता आपका मेडिकल सारे के सारे टेस्ट करना पॉसिबल नहीं होता है, तो ये बात ध्यान रखना। तो ब्लड प्रेशर चेक करेगा, यूरिन एग्जामिनेशन होगा, ईयर कान का डिजीज है क्या नहीं, कान में अच्छे से सुनाई देता है कि नहीं, ये होगा। हियरिंग का मतलब हियरिंग का टेस्ट होगा। उसके बाद स्पीच और टीथ, बात करना, स्पीच ठीक ठाक है या नहीं, टीथ ठीक ठाक है या नहीं। उसके बाद चेस्ट वेल फॉर्म मतलब आपका छाती ठीक ठाक है क्या नहीं, उसके एक्सपेंशन सफिशिएंट है क्या नहीं, और heart, lungs, limbs, hand, foot well, foot सब कुछ अच्छा रहना चाहिए आपका। हार्ट, लंग्स, लिम्स मतलब हाथ पैर सब ठीक ठाक रहना, वेल फॉर्म्ड लिखा है, वेल फॉर्म्ड।
अच्छे से अच्छा रहना चाहिए आपका ये सब। कोई भी स्किन डिजीज और कोई भी कॉन्जेनिटल डिफेक्ट से आप पीड़ित ना हो, यही चाहते हैं ये लोग। लिखा है कि कोई भी स्किन डिजीज नहीं चाहिए, नहीं होना चाहिए, स्किन डिजीज नहीं चलेगा और कोई भी कॉन्जेनिटल डिजीज नहीं चलेगा। Candidate must not bear traces of acute or chronic disease pointing to an impaired constitution, ठीक है। Candidate must be free from communicable disease, मतलब कोई भी कम्युनिकेबल डिजीज आपको नहीं होना चाहिए, मतलब आपसे किसी दूसरे के ओर आपका डिजीज फैल जाए, ये कम्युनिकेबल डिजीज बोलते हैं इसको, तो ये कम्युनिकेबल डिजीज नहीं होना चाहिए। और क्या क्या टेस्ट होगा ब्लड में, Candidates must clear following test which are required for high altitude training. HB, TCL ये सब है, ये सब देखिए ब्लड का टेस्ट है, ठीक है। HB, TCL ये सब नॉर्मल टेस्ट है, ये सब लिखा है बहुत ज्यादा, लेकिन ये सब नॉर्मल टेस्ट है। ये कोई भी, आप कोई भी एग्जाम क्रैक कीजिए CGL में, तो सब ये सब टेस्ट होता है, ESR ये सब टेस्ट होता है, ठीक है। इसको देख के घबराने की बात कोई भी नहीं है। आप सिर्फ आंख का देखिए, आई, आपका आई ठीक ठाक है कि नहीं, कलर विजन ठीक है कि नहीं, ये सब आप एक बार देख लीजिए, हियरिंग ठीक है कि नहीं, ये और आपको कोई एजमा वगैरह है नहीं है कि नहीं, ये सब नहीं चलेगा। मतलब हाई ऑल्टीट्यूड, समझ रहे हैं आप, हाई ऑल्टीट्यूड में काम करना है, दौड़ भाग करना है, तो इसके लिए आपको फिट रहना पड़ेगा। ऐसा कोई डिजीज नहीं होना चाहिए जो आप भाग दौड़ करने नहीं कर पाएंगे, आप थक जाएंगे, आप काम में नहीं जा पाएंगे, ये सब नहीं चलेगा। फिजिकली फिट होना चाहिए, ठीक है। और आपका आई ठीक फिट होना चाहिए, आई का बहुत ही इंपॉर्टेंस है यहाँ पे। उसका ब्लड शुगर टेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है, blood sugar fasting post prandial, तो ब्लड शुगर टेस्ट होगा, ब्लड यूरिया टेस्ट होगा, एक्सरे होगा, एक्सरे, ठीक है, एक्सरे होता है चेस्ट का, ऑब्वियसली एक्सरे चेस्ट का एक्सरे होता है, ठीक है, ECG होगा, ये सब रहता है। जो जो मैंने आपको सब बोल दिया, शायद आपको ये कोई भी यूट्यूब चैनल में शायद ही मिले। तो ब्लड टेस्ट होगा, यूरिन टेस्ट होगा, एक्सरे होगा, ECG होगा, ये सब होगा। तो इसको लेके टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। जो चश्मा वाले हैं वो लोग भी सेफ है, सिर्फ कलर विजन वगैरह का ध्यान रखना। अब आते हैं who should go for it and who shouldn't. देखिए किसको जाना चाहिए और किसको जाना नहीं चाहिए। देखिए किसी को अगर अपना घर अच्छा लगता है और कोई आराम की जिंदगी, मतलब एक डेस्क जॉब चाहता है, आराम की जिंदगी चाहता है, वो इसमें कभी भी मत जाए, ठीक है। ये आराम का जॉब नहीं है, ये बहुत ही रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला जॉब है और इसमें आपको हर वक्त अलर्ट रहना चाहिए। आईबी का मोटो क्या है पता है आपका? आईबी का ऑलवेज अलर्ट, जागृत अहर्निश बोलते हैं इसको हिंदी में, ऑलवेज अलर्ट। ये इनका मोटो है, ये इनका टैगलाइन है, ऑलवेज अलर्ट। तो आपको हर वक्त ड्यूटी में है, आप देश का सेवा कर रहे हैं, आपको बहुत ही रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला एक जॉब है, तो आपको कोई भी आराम, आप आराम की जिंदगी इसमें नहीं बिता पाएंगे, आपको रिस्क है, आपका फैमिली साथ में नहीं रहेगा। तो जो लोग आप फैमिली पर्सन है, जो लोग आराम से जीना चाहते हैं, लाइफ एकदम बिंदास एंजॉय करते हुए जीना चाहते हैं, वो लोग इसमें मत जाए। कौन जाना चाहते, कौन कौन किसको जाना चाहिए?
जिसके बाद फिलहाल कोई जॉब नहीं है, ठीक है। और ये तो ऑब्वियसली जो आप लोग अभी जॉब में नहीं इसलिए अप्लाई करेंगे, ठीक है, तो ऑब्वियसली जो लोग अनएम्प्लॉयड है वो लोग अप्लाई करेंगे। लेकिन किसको इसमें फिट है, कौन लोग इसमें फिट है, जो लोग डेडिकेटेड है, एकदम देश का सेवा करना है, जो लोग आर्मी में नहीं जा पाए या तो आर्मी जैसा हाइट वगैरह है नहीं, जो लोग देश का सेवा करना चाहते हैं उन लोगों के लिए एकदम बेस्ट जॉब है, ठीक है। जो लोग डेडिकेटेड है, पैशनेट है, ये सब में इंटरेस्ट रखते हैं, ठीक है, तो उनके लिए एकदम बेस्ट जॉब है, तो उन लोगों को जरूर आईबी में जाना चाहिए। अदर जॉब्स वर्सेस IB से देखिए, सीजीएल वाला जॉब से कोई कंपैरिजन ही नहीं होता। सीजीएल का जॉब बहुत ही एकदम टेंशनलेस और एकदम डेस्क जॉब बोल सकते हैं, ठीक है। मैक्सिमम जॉब सीजीएल का जो जॉब होता है वो एकदम अच्छा, मतलब डेस्क जॉब रहता है। सैटरडे संडे बोथ डेज छुट्टी रहता है, ठीक है। सैटरडे संडे छुट्टी रहता है सीजीएल वगैरह जॉब में, और बैठ के काम करना पड़ता है, कोई हेक्टिक शेड्यूल नहीं है, कोई रिस्क नहीं है। लेकिन IB acio में आपका छुट्टी का प्रॉब्लम है, आपको छुट्टी कब मिलेगा या नहीं, आपके लोड पे, आपके रिस्क पे, मतलब कोई थ्रेट आया है कि नहीं उसके ऊपर, कोई इंफॉर्मेशन आया कि नहीं उसके ऊपर आपका छुट्टी वगैरह डिपेंड करेगा। अगर कोई माहौल खराब है तो आपको शायद छुट्टी नहीं ना मिले, तो ये सब है। तो other jobs versus IB acio, obviously IB acio एक डिफरेंट डिफरेंट टाइप का जॉब है, ये अदर्स जॉब की तरफ नहीं है। एंट्री टू रॉ, ये एक स्पेशल पॉइंट मैंने ऐड किया है। देखिए, हम लोग के टाइम जो लोग सिलेक्शन होने के बाद कुछ लोग कुछ मार्क्स के लिए शायद रह गए थे, उन लोगों को मेल आया, कि कैबिनेट सेक्रेटेरिएट में डीएफओ, कैबिनेट सेक्रेटेरिएट में डीएफओ लेवल 7 का जॉब है, लेवल 7 का जॉब है, इसके सिलेक्शन, इसमें आपको मौका दिया जाएगा, इसके लिए आपको इंटरव्यू 1 महीने या 2 महीने बाद आपको इंटरव्यू में अपीयर होना पड़ेगा। ये मेल आपको किसी को आया था, कुछ कुछ लोगों को आया था कैबिनेट सेक्रेटेरिएट में डीएफओ पोस्ट में। डीएफओ मतलब deputy field officer, deputy field officer, deputy field officer. ये किसी किसी लोगों को मेल आया था डीएफओ पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए, मतलब रिटर्न नहीं होगा, रिटर्न आपका आईबी से ही हुआ है, और इंटरव्यू के लिए इन लोगों को बुलाया गया था कुछ कुछ लोगों को। तो उन लोगों को बोला गया कि आपको फिर से मौका दिया जा रहा है कि आप एक बार डेप्यूटी फील्ड ऑफिसर पोस्ट के लिए आप इंटरव्यू में अपीयर हुए। तो ये कैबिनेट सेक्रेटेरिएट में जो डीएफओ पोस्ट है, ठीक है, यही आपको बोलता है research and analysis wing, raw का यही आपको नाम दिखेगा इंटरनेट में, ठीक है। आपको जो ये जो पोस्ट कैबिनेट सेक्रेटरी में जो डीएफओ का पोस्ट है, यही आपको रॉ में एंट्री देता है। तो रिसर्च एंड एनालिसिस विंग में यही लोग काम करते हैं, मतलब लेवल 7 में। तो ये एक मेल आया था, मैंने देखा है कुछ लोगों का, तो ये भी मैं इंफॉर्मेशन आपको दे दिया।
तो यही था आज का सेशन। होपफुली कुछ मैं भूल नहीं गया। और प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी वगैरह मैं एक अलग वीडियो में बताऊंगा आपको अच्छे से, इंटरव्यू में क्या क्या पूछा गया, कैसे ग्रिल किया गया मेरे को, कितना पॉलिटिकल क्वेश्चन किया, कितना इंटरनल सिक्योरिटी का क्वेश्चन किया, कहाँ कहाँ से पढ़ना है, इसके लिए एक डिटेल में प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी वीडियो आपको दे दूंगा, ठीक है। होप आपके सारे के सारे डाउट्स एंड क्वेरीज क्लियर हो चुके हैं। तो मैं फिर से एक बार देख लेता हूँ कि मेरे लास्ट वीडियो में कोई कमेंट आया है कि नहीं, तब जाके मैं उसका भी आंसर आपको दे दूंगा। तो वैकेंसी आया है, आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए। और हाँ, आपका टीयर 2 इंग्लिश में होता है पूरा, और इंटरव्यू आपका इंग्लिश में ही होता है, लेकिन कहीं कहीं हिंदी में चलता है, क्योंकि जो ऑफिसर्स रहते हैं इंटरव्यू का मैं डिस्क्रिप्शन, अच्छे से डिस्क्रिप्शन आपको दे दूंगा कि इंटरव्यू में क्या क्या हुआ मेरे साथ। तो इंटरव्यू में कुछ ऑफिसर्स जो लोग, कुछ सर जो रहते हैं पैनल में, वो साउथ से भी रहते हैं, तो बेटर है इंग्लिश में ही आप बोलिए, इंग्लिश में ही क्वेश्चन आंसर कीजिए, तो सब ठीक रहेगा। और आईबी कभी भी अपना cut off डिक्लेयर नहीं करता, ये भी बात है। और मेरा टीयर 1 का मार्क्स भी मैं प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी वीडियो में बता दूंगा, तो इसीलिए चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कुछ छूट गया हो तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको वो भी बता दूंगा, कुछ अगर छूट गया हो आपको कमेंट करना है मेरे ही कमेंट के नीचे, जो भी क्वेरीज हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक कर देना, थोड़ा अप्रिशिएट कर देना। Good bye.